दोस्तों, दुनिया बहुत बड़ी है और दुनिया में एलियन होते हैं या नहीं, आपको क्या लगता है? क्या ब्रह्मांड एलियन से भरा पड़ा है? क्या ब्रह्मांड पर एलियन ही एलियन हैं? इन सब सवालों का जवाब देने के लिए 20 फैक्ट्स आपके लिए एक खास एलियन पर बनी वीडियो के साथ मौजूद है। दोस्तों, दूसरे ग्रहों पर जीवन की तलाश विज्ञान के लिए बेहद चुनौती भरा काम रहा है और हो सकता है कि यही काम दूसरे ग्रहों के वैज्ञानिक भी करते हों। ऐसे में वे अपने किसी यान द्वारा धरती पर आ जाते हों तो कोई आश्चर्य नहीं। हम भी तो चंद्र ग्रह, मंगल ग्रह पर पहुंच गए हैं। हमने शनि पर भी एक यान भेज दिया है। अब किसी न किसी दिन मानव भी उन यानों में बैठकर जाने की हिम्मत करेंगे। यह ब्रह्मांड कितना बड़ा है इसकी कल्पना करना मुश्किल है। बस यह समझ लीजिए कि इस ब्रह्मांड में हमारी धरती रेत के एक कण के बराबर भी नहीं है। इस धरती से कई गुना बड़े करोड़ों ग्रह हमारे ब्रह्मांड में मौजूद हैं। सबसे बड़ी बात यह कि हमारे इस ब्रह्मांड में लाखों गैलेक्सियां हैं। गैलेक्सी को आकाशगंगा कहते हैं। हमारी आकाशगंगा को अंग्रेजी में मिल्की वे कहते हैं, जबकि हिंदी में मंदाकिनी और क्षीर मार्ग कहते हैं, जिसमें पृथ्वी, हमारा सौरमंडल और लाखों तारे स्थित हैं। वैज्ञानिक कहते हैं कि जब हमारी गैलेक्सी में ही धरती जैसे लाखों ग्रह होंगे तो निश्चित ही उनमें से कुछ पर तो जीवन होगा ही। वहाँ पर भी मनुष्य और पशु पक्षी जैसे ही प्राणी रहते होंगे। हो सकता है उनमें से कुछ हमारी सोच से कमज़ोर हों और कुछ मनुष्य जाति से कई गुना बुद्धिमान और टेक्नोलॉजी में संपन्न हों। ऐसे ही लोगों को एलियन कहते हैं। एलियन का अर्थ होता है परग्रहवासी या दूसरे ग्रह का निवासी। सन 2009 में अमेरिकी अंतरिक्ष संस्था नासा ने हमारी आकाशगंगा के सर्वेक्षण के लिए केपलर मिशन 10 के नाम से एक परियोजना की शुरुआत की थी, जिसका उद्देश्य था प्लेनेट हंटिंग यानी जीवन योग्य ग्रहों का आखेट, जिसमें शक्तिशाली टेलीस्कोप भी है जो पृथ्वी जैसे आकार और गुणों वाले ग्रहों की खोज कर रहा है। यह भी पता लगा कि 400 अरब तारे और इतने ही ग्रहों वाली हमारी आकाशगंगा के कितने ग्रहों में जीवन संभव है। एक अध्ययन के अनुसार हमारी आकाशगंगा में 160 अरब ग्रह हैं जहां aliens हो सकते हैं। आओ जानते हैं उन्हीं के बारे में 10 रोचक तथ्य।
वर्षों के वैज्ञानिक शोध से यह पता चला कि दस हजार ईस्वी पूर्व धरती पर aliens उतरे और उन्होंने पहले इंसानी कबीले के सरदारों को ज्ञान दिया और फिर बाद में उन्होंने राजाओं को अपना संदेश वाहक बनाया। वो अलग-अलग काल में अलग-अलग परंपरा समाज की रचना कर धरती के देवता या कहें कि फरिश्ते बन बैठे। और जितने भी आश्चर्य पूरे संसार में बने हैं, जैसे कि ताजमहल और दुनिया भर की इमारतें, उन्होंने aliens के दम पर बनाया। वह इंसान के बस की बात नहीं है। छत्तीसगढ़ के बस्तर जिले में एक गुफा में दस हजार वर्ष पुराने शैल चित्र मिले हैं। नासा और भारतीय आर्कियोलॉजिकल की इस खोज ने भारत में aliens के रहने की बात पुख्ता कर दी है। यहाँ मिले शैल चित्रों में स्पष्ट रूप से एक उड़नतश्तरी बनी हुई है। साथ ही इस तश्तरी में निकलने वाले aliens का चित्र भी स्पष्ट रूप से देखा जा सकता है, जो आम मानव को एक अजीब छड़ी द्वारा निर्देश दे रहा है। इस aliens ने अपने सिर पर हेलमेट जैसा भी कुछ पहन रखा है, जिस पर कुछ एंटीना लगे हैं। कमाल की बात है। वैज्ञानिक कहते हैं कि दस हजार वर्ष पूर्व बनाए गए ये चित्र स्पष्ट करते हैं कि यहाँ एलियन आए थे, जो तकनीकी के मामले में हमसे कम से कम दस हजार वर्ष आगे हैं। दुनिया भर का प्राचीन सभ्यताओं के चित्रों में ऐसे चित्र भी मिलते हैं जिसमें एक अंतरिक्ष यान के साथ एक अजीब सा मानव दर्शाया गया है। नासा के एक वैज्ञानिक ने अनुमान जताया है कि हो सकता है aliens धरती पर आए हों, लेकिन हमें पता ना चला हो। नासा के कंप्यूटर साइंटिस्ट और प्रोफेसर सिल्वानो पी कोलंबो ने एक रिसर्च पेपर पर ऐसा दावा किया है कि हो सकता है aliens की संरचना परंपरागत कार्बन संरचना पर आधारित ना हो, इसलिए हमें इनका पता ना चल पाया हो। सिल्वानो ने कहा कि aliens संभवतः इंसानों की कल्पना से बिल्कुल अलग दिखते हैं। दुनिया की तमाम सभ्यताओं के टैंक्स में लिखा है कि जल्दी ही लौट आएंगे हमारे आकाश देव और फिर से वे धरती के मुखिया होंगे। इजिप्ट और माया सभ्यता के लोग मानते थे कि अंतरिक्ष से हमारे जन्मदाता एक निश्चित समय पर पुनः लौट आएंगे। ओसाइरिस मिस्र का देवता जल्द ही हमें लेने के लिए लौट आएगा। तो क्या हम स्टार प्रोडक्ट हैं? और क्या इसलिए गिजावासी मरने के बाद खुद का ममीकरण इसलिए करते थे कि उनका आकाश देव उन्हें अंतरिक्ष में ले जाकर उन्हें फिर से जीवित कर देगा?
और कैसी लगी आपको हमारी ये aliens पर वीडियो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। साथ ही चैनल को Subscribe करके बेल आइकन को भी प्रेस कर देना। वीडियो पसंद आई हो तो Like से बिल्कुल मत चूकना। aliens का दावा कई बार किया गया है, पर असलियत क्या है ये तो भविष्य में ही पता लगेगा। बहरहाल हम लोग तो खोजते रहेंगे, चाहे कुछ पता लगे चाहे ना लगे, और उम्मीद करते रहेंगे कि कभी ना कभी कुछ ना कुछ तो पता ही लगेगा। बहुत बहुत शुक्रिया वीडियो देखने के लिए। फिर मिलेंगे एक ऐसे ही रहस्यमय वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।